दोस्तो जब हम शोप पे से लाइट लाते तो तो अच्छी तरग से वर्क करोता है फिर वो कुछ दिन पूराना आँप जाता है तो अच्छी तरह से वर्क नहीं करता है देखिए मेरा भी कुछ इसी प्रकार से हो गया है लाइटर तो इसका में रिजन है अंदर के खरावी आ जाती है इसमें कुछ दूसरे सुदा ना पड़ागा तो इसके लिए में इस पहले इस्टिल को डिकन को हेना पड़ेगा इस परकार आप पिलायर से भी हेड़ सकते यह देखिए दोस्तो इसमें कुछ यह आपको इस्टिल का दिख लोहे का यह न थाइप तो आपको इसको भी खूल लेना और इसे खूलने के बाद दोस्तो इसमें प्रोब्लम क्या आती है जब हम इसे इस तरह से दबाते हैं बारबार तो इन नीचा आती है जिसके कारण चिंगारी पहले फेकता है फिर बाद में गेस पेकता तो इस वजह से जलने पाता है तो हमें इसको सिंपली थोड़ा सा ऊपर करना होगा ज्यादा है भी उपने करना हो थोड़ा सा हम इसको ऊपर कर देंगे दोस्तों आप प्लायर की मदद से भी इसको कर सकते हैं तो हम चली अब इसको कर देते उपर इससे क्या होगा उपर करने से पहले गेस पर जिसके बाद चिंगारी पेगेगा तो आग जल जाएगी यहां से इस परकार से शोट मारता है तो इसमें आग लग जाती है तो हम इसको कुछ थोड़ा ऊपर कर लेते हैं दोस्तों आप इस प्लायर की मदद से भी कर सकते हैं सिंपली कोई जदा कठीन काम नहीं तो आप हम इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं दोस्तों अब हमें इसको ऊपर करने के बाद वापिस जो है इसमें फिट करना आपको ऐसे करके यह वीडियों दिखाय जा रहा है इस परकार से इसको फिट करना है दोस्तों इसके नीचे यहां पर इस परकार से फिट हो जाएगा दोस्तो मेरा थोड़ा कुछ इसमें कर तो इस परकार इस में की आधानी손 फिट कर एंगा है कि आ sebagai दोस्तों नीजह जाएगा इसे का मैं इसको तोड़ा और नीचे करते हैं और यह फित फिट हो गया यह दोस्तों अब हम देखें हैं इसको पहले को लगा कर देखेंगे अब हमें करें हम सी श्टिल वाली को लगा के देखते फिर चलाएंगे तो 100% यह वर्क करेगा दोस्तों 100% तो ब्त हम इसको चलाएंगे देखिए दोस्तों कितनी अच्छी तरह किसे वर्क कर रहा है देखिए दोस्तो अब अच्छी तरह से जल गया है अमें काफी गुस्सा भी आता है मेरे को जब ये वर्क नहीं करता है दोस्तो हम लाते हैं मार्केट में से और कुछ दिन पुरान आप देखिए अच्छी तरह से चलने लग गया तो आप इसको इस परकार करके अपने को शुदा लिजा अगर वीडियो अची लगी तो लाइक कीजिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए प्लीज दो तुमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए